हेलो दोस्तों, आप सभी का discus Ninja में स्वागत है। Discus disease and treatment series का ये फोर्थ पार्ट है। फर्स्ट पार्ट में विनील भाई ने गिल फ्लूक्स के बारे में समझाया था और सेकंड पार्ट में फिन रॉट के बारे में। थर्ड पार्ट में विनील भाई ने Hexamita एंड इंटरनल पैरासाइट के बारे में बात किया था। अगर आप में से किसी ने वो videos मिस किए हैं तो उनके लिंक्स ऊपर आई बटन में और नीचे डिस्क्रिप्शन में मेंशन किए हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पे नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि मैं ऐसे ही फिश रिलेटेड videos हमेशा लाते रहता हूँ। आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, कोई भी इन videos को देख के अपने फिश को डायरेक्टली ट्रीट ना करे। Please concern your mentor और any fish expert before any treatment and of course आप विनील भाई को भी कांटेक्ट कर सकते हैं कोई भी फिश रिलेटेड इश्यूज़ के लिए।
विनील भाई, एक हमारा सब्सक्राइबर है फरहान कुरैशी, तो उन्होंने एक क्वेश्चन पूछा था, how to cycle new tank without fish so we can save many fishes. तो सर आप उसके बारे में कुछ बताएंगे?
uh, ये tank cycle का जो कंसेप्ट है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट कंसेप्ट है एंड जो न्यू हॉबिस्ट है उनको उसका पीछे का बायोलॉजी केमिस्ट्री नहीं पता रहता है, तो ये थोड़ा टेक्निकल हो जाएगा, but I try to simplify and मैं एक्सप्लेन करना चाहता हूँ। बेसिकली uh, क्या होता है कि uh, जो हमारा पानी है वो उसमें अमोनिया भी नहीं रहता इनिशियली, उसमें बैक्टीरियाज भी नहीं रहते, उसमें कुछ नहीं रहता। बेसिकली प्लेन वाटर है जिसमें सिर्फ क्लोरीन रहता है। तो डे वन पे क्या होता है कि हम उसको स्टोर करेंगे तो पीएच नॉर्मली एडजस्ट हो जाता है, within twenty four hours P H normal हो जाता है, क्लोरीन इवेपोरेट हो जाता है पानी से। तो after twenty four hours it is ready to use, you can say आप उसमें फिश इंट्रोड्यूस कर सकते हैं। बट ये जो साइकिलिंग का कंसेप्ट है वो मोस्टली लोगों को नहीं पता रहता है। तो उसमें क्या होता है कि आपके tank में एक नेचुरल नाइट्रोजन साइकिल बोलते हैं, ये आफ्टर फ्यू डेज अपने आप जनरेट हो जाता है। कुछ लोग उसको आर्टिफिशियली भी करते हैं, कुछ लोग नेचुरली होने देते हैं, बट ये साइकिल एस्टेब्लिश होना बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपका फिश है ना अमोनिया रिलीज करता है।
ओके।
वेस्ट के फॉर्म में।
हाँ
आपका अगर कोई भी ऑर्गेनिक मैटर डीके हो रहा है पानी में या सड़ रहा है, उससे भी अमोनिया रिलीज होता है।
हाँ। ओके।
तो बेसिकली एक टाइम ऐसा आ जाता है कि हमारे tank में अमोनिया लेवल बहुत हाई हो जाता है एंड वो हमें दिखता नहीं है।
हाँ हाँ। बराबर।
तो उसके लिए क्या रहता है, नाइट्रोजन साइकिल।
हम्म।
तो कुछ बैक्टीरिया ऐसे रहते हैं, एसेंशियल बैक्टीरियाज बोल सकते हैं हम, वो हमारे सरफेस पे, स्पंज पे, फिल्टर्स में नेचुरली डेवलप होते हैं एंड वो अमोनिया को सिंथेसाइज करते हैं।
ओके।
अमोनिया से वो नाइट्रेट में आता है, नाइट्रेट से नाइट्राइट में कन्वर्ट होता है। तो ये साइकिल फॉर्म होने के लिए naturally fifteen to thirty days लगता है।
बराबर।
तो हमें क्या करना होता है कि फीडिंग इनिशियली बहुत कम देना होता है मच्छी को, ताकि अमोनिया भी कम आए, ठीक है।
हम्म।
एंड फिर uh, हमें डेली वाटर चेंज करना है initially for at least ten fifteen days, जब तक वो साइकिल एस्टेब्लिश नहीं होता है। बट uh, इसका एक अल्टरनेट वे भी है, वो भी आपको बताऊंगा मैं। अल्टरनेट तरीका ये है कि हम उसमें uh, जो बैक्टीरिया रहता है, बैक्टोसाइड बोलते हैं उसको, या फिर एसेंशियल बैक्टीरिया बोलते हैं, या बैक्टीरिया कल्चर बोलते हैं, वो हम उसमें आर्टिफिशियली इंट्रोड्यूस करते हैं एंड वो इमीडिएट आपके स्पंज में, सरफेसेस पे जाके अटैच हो जाते हैं।
हाँ।
बट उनका जो सोर्स ऑफ फूड है that is ammonia.
Okay.
अगर आप पानी में अमोनिया नहीं है तो बैक्टीरिया वोंट सर्वाइव एंड वो साइकिल आपका ये नहीं होएगा, एस्टेब्लिश नहीं होएगा।
कौन सा है?
तो उसके लिए कुछ लोग अमोनिया भी डालते हैं आर्टिफिशियली पानी में।
ओके।
बैक्टीरिया तो डाल दिया, अभी बैक्टीरिया को फूड खिलाना है तो अमोनिया डाल दिया।
ओके।
अगर अमोनिया अवेलेबल नहीं है तो डायरेक्ट हम जो ड्राई पेलेट फीड वो डाल देते हैं एंड वो सड़ने के लिए छोड़ देते हैं, तो वो खराब होके अमोनिया रिलीज करता है।
हाँ हाँ। Okay.
This is how वो बैक्टीरिया को फूड मिलता है एंड then वो साइकिल एस्टेब्लिश होता है। एक दो चार दिन बाद आप अपना फिश इंट्रोड्यूस कर सकते हैं।
Okay.
उसके बाद ये साइकिल नेचुरली कंटिन्यू होते रहेगा। फिश आपका अमोनिया रिलीज करेगा, Bacteria वो अमोनिया कंज्यूम करेगा ना, अमोनिया से नाइट्रेट, नाइट्रेट से नाइट्रेट में कन्वर्ट होएगा एंड आपका वो साइकिल कंटिन्यू होते रहेगा।
Okay.
बट uh, कभी भी अमोनिया एंड नाइट्रेट बहुत ज्यादा हार्मफुल है पानी के लिए, नाइट्रेट थोड़ा कम हार्मफुल है, that's why ये साइकिल बहुत इंपॉर्टेंट है। बट एक सर्टन रेशियो के बाद नाइट्राइट भी, नाइट्रेट, नाइट्राइट, अमोनिया सब इक्वली हार्मफुल हो जाता है। That is why we have to do water changes. हम हमेशा ही ये साइकिल पे डिपेंड नहीं रह सकते, नाइट्रोजन साइकिल पे।
हाँ।
ये अभी एक आपको मैंने साइकिल के बारे में बताया।
ओके।
अभी आपको मैं बताता हूँ आपके फिश को कैसे बचा सकते हैं या फिर ये साइकिल को कैसा एस्टेब्लिश कर सकते हैं नेचुरली। अभी हमने एक tank सेटअप किया, let it लाइक क्योर, लाइक उसका क्लोरीन इवेपोरेट होने दो, उसका पी एच न्यूट्रलाइज होने दो, at least for twenty four to forty eight hours, one और टू डेज।
Okay.
उससे क्या होगा, आपका पानी ऑलमोस्ट स्टेबल हो जाएगा, पैरामीटर्स भी नॉर्मल हो जाएंगे। उसके बाद आप फिश इंट्रोड्यूस कर सकते हो, एब्सोल्युटली फाइन, कुछ प्रॉब्लम नहीं है, इंट्रोड्यूस कर सकते हो। बट उसके बाद आपको ध्यान रखना है कि इमीडिएट हैवी फीडिंग ना चालू करें। जैसे आप नया फिश डालते हो, हैवी फीडिंग चालू करते हो, फीड से भी अमोनिया जनरेट होएगा, उसके वेस्ट से भी अमोनिया जनरेट होएगा, बट वो अमोनिया को सिंथेसाइज करने के लिए अभी तक बैक्टीरिया नहीं है पानी में, तो उसके लिए आपको थोड़ा फीड करना है, थोड़े रेशियो में, जितना बस वो एक या दो मिनट में खा सके।
Okay. Okay.
And uh, ज़्यादा मल्टीपल टाइम फीड नहीं करेंगे तो भी चलेगा, एक टाइम भी फीड करेंगे तो चल जाएगा इनिशियली फॉर लाइक वन और टू वीक्स, फिफ्टीन डेज तो मिनिमम। तो क्या होएगा, वो जो बैक्टीरिया है वो नेचुरली डेवलप होएगा आपके फिल्ट्रेशन में, सरफेस पे, एंड इवेंचुअली वो अमोनिया कंज्यूम करना चालू करेगा एंड धीरे धीरे आपका अमोनिया साइकिल बिल्टअप होएगा, नाइट्रोजन साइकिल चालू हो जाएगा।
बराबर।
उसके बाद आप आपका फीडिंग आप बढ़ा सकते हो एंड वाटर चेंजेस भी आप नॉर्मल कर सकते हो। हाँ, एनीवेज आपको वाटर चेंज तो करना ही है, भले ही साइकिल हो ना हो, क्योंकि हमें अमोनिया भी एलिमिनेट करना है, नाइट्रेट भी एलिमिनेट करना है, नाइट्राइट भी एलिमिनेट करना है, तो वाटर चेंज is must. इसके अलावा एक और एक ट्रिक है जो मैं आपको शेयर करना चाहूंगा, बट ये बहुत ही रिस्की ट्रिक है।
ओके।
अगर आपके पास एग्जिस्टिंग tank है, जो मैच्योर tank बोल सकते हैं, हम उसमें से स्पंज फिल्टर यूज कर सकते हैं नए tank का साइकिल स्टार्ट करने के लिए।
हम्म। ओके।
तो जस्ट हमें क्या करना है कि वो स्पंज निकालना है एंड जो नए tank में उसको स्क्वीज करना है।
ओके।
स्क्वीज करेंगे तभी आप देखेंगे डर्ट तो आ ही रहा है, लेकिन उसके साथ जो बैक्टीरिया जो वो स्पंज में है वो भी आपके tank में आ जाएगा, Beneficial bacteria, And वो आपके नए स्पंज पे अटैच हो जाएगा एंड आपका साइकिल चालू हो जाएगा।
हाँ, बेनिफिशियल है। okay. ओके। ओके।
बट इसमें रिस्क यही है कि अगर आपका पुराने tank में इन्फेक्शन है, कोई डिजीज है, कोई बैक्टीरिया है, पैरासाइट है, तो आपके नए tank में भी होने का चांस है।
हाँ, वही नए tank है। ओके।
तो until and unless you are very sure कि मेरा tank डिजीज फ्री है, बैक्टीरिया फ्री है, पैरासाइट फ्री है, तब तक आप ये स्टेज ना करें।
ओके।
यस,
सर मुझे एक पूछना था, आप आपने पिछले वीडियो में बोला था कि स्पॉन्ज फिल्टर हमेशा tank वाटर में ही, मीन्स वहाँ पे ही धोना चाहिए, ना कि टैप वाटर के अंदर। तो ऐसा क्यों है सर?
सेम अगेन यही रीजन है कि uh, जब हम स्पंज फिल्टर निकाल के टैप वाटर में धोते हैं टैप वाटर में क्लोरीन रहता है एंड uh, हम उसको इतना अच्छे से धो लेते हैं कि मट्टी धूल वगैरह तो निकल ही जाता है, बट उसका जो बेनिफिशियल बैक्टीरिया है वो भी पानी के साथ निकल जाता है।
हाँ। ओके। हाँ हाँ Okay okay
then again आप इंस्टॉल करेंगे वो जब अपने tank में, तो उसको वापस से उतना ही टाइम लगेगा वो साइकिल डेवलप होने में। तो बेटर है कि हम वो स्पंज या जो भी फिल्ट्रेशन हम यूज कर रहे हैं वो tank वाटर में ही रिंस करें एंड उसको इतना हेवी रिंस ना करे कि वो हंड्रेड परसेंट क्लीन हो जाए, उसको सिर्फ थोड़ा सा धूल मट्टी निकल जाए बस, उसके बाद वापस आप लगा दो, वो नेचुरली आपका साइकिल काम करना चालू करेगा।
सर सो हाँ सर इसके लिए मैं पूछना चाहूँ, मतलब कई ऑब्वियस को भी ये डाउट रहेगा, sir what is the proper way to clean sponge filter और एनी फिल्टर मीडिया?
प्रॉपर वे यही है कि आप एक्वेरियम पानी का uh, पानी एक बकेट में ले लो एंड uh, वो बकेट में स्पंज निकालो, हल्का सा उसको रिंस करो, बहुत ज्यादा दबा के निचोड़ने की जरूरत नहीं है, हल्का सा रिंस करो, सिर्फ जो डेब्रीज है, फ्लोटिंग पार्टिकल्स है, मैकेनिकल वेस्ट है, वो सिर्फ वो बकेट में आ जाए।
ओके। हाँ। ओके। हाँ।
उसके बाद वो स्पंज वापस आप इंस्टॉल कर दो आपके tank में। ये फर्स्ट स्टेज हो गया।
Same applies for filter media.
Filter media भी सेम, Biological media हो गया, बाकी मीडिया हो गया, same या या everything same.
Okay. Bio ball, ceramic okay.
Second option आप ये कर सकते हैं, अगर आप आपका हैबिट है आप अस्सी परसेंट अगर आप वाटर चेंज कर रहे हो डेली, तो दो स्पंज मेंटेन करें पानी में And every alternate day एक एक Sponge clean करे, एक ही साथ दोनों स्पंज क्लीन ना करे।
हाँ। Okay okay. Clean. Okay. हाँ
उससे क्या आएगा, शायद आपका एक स्पंज का साइकिल डिस्टर्ब भी हो गया तो दूसरा स्पंज आपको सपोर्ट कर रहा है, तो अल्टरनेट डे चेंज करे, क्लीन करे।
हाँ।
एंड tank वाटर में भी अगर आप अंदर ही पानी के अंदर ही अगर निचोड़ते हैं तो आपका पानी डस्टी हो जाएगा, मडी हो जाएगा, क्लाउडी हो जाएगा। बट उसके बाद आप जब अस्सी टू नब्बे परसेंट वाटर चेंज करते हो, फ्रेश पानी डालते हो, तो आपका tank it will look as good as new.
वापस। तो तो यही रीज़न रहता है जो अ, पानी जो मिल्की मिल्की वाटर होता है, क्लाउडी वाटर, तो उसका रीज़न क्या होता है?
यही रीजन है कि अगर आपका एस्टेब्लिश tank है, वेल एस्टेब्लिश tank है, आप उसमें का फिल्टर निकाल के प्रॉपर धो लेते हो, या कभी कभी ऐसा होता है कि आ,
हाँ हाँ। जैसे आपने लास्ट वीडियो में मेंशन किया था वो बैक्टीरिया ब्लूम, वो यही रीज़न होता है क्या?
यस, ये साइकिल जब आपका एस्टेब्लिश tank, मतलब एक आपका रेगुलर tank है जिसमें ऑलरेडी फिश है, अगर वो tank का अगर आपका साइकिल डिस्टर्ब हो जाता है तो आपका पानी थोड़ा मिल्की दिखने लगेगा।
हाँ। ओके।
वो मिल्की इसके लिए दिखता है क्योंकि उसको बैक्टीरिया ब्लूम होता है, क्योंकि वो बैक्टीरिया ना सिंथेसाइज नहीं कर पाता अमोनिया को, एंड वो हार्मफुल बैक्टीरिया रहता है।
हाँ। ओके ओके। हाँ
वो अच्छे बैक्टीरिया भी रहते हैं बट हार्मफुल ज्यादा रहते हैं, उसकी वजह से मिल्कीनेस आता है पानी में।
हाँ। Okay okay.
And uh, अगर आप आपके tank में वो स्पंज फिल्टर है तो आपका साइकिल अगर चौबीस आवर्स में रिज्यूम हो गया तो आपका आप देखेंगे कि पानी धीरे धीरे क्लियर होना चालू होता है चौबीस आवर्स में।
हाँ हाँ। बराबर।
उम्मीद है आप सभी को ये वीडियो पसंद आया होगा एंड I hope इस वीडियो से आपको काफ़ी नॉलेज एंड सीखने मिला होगा। डिस्कशन में अगर कोई पॉइंट मिस हुआ हो तो, या कोई व्यूअर को कोई चीज़ समझ ना आई हो या कोई भी डाउट हो तो प्लीज़ आप हमें कमेंट में लिखें। We will try our level best to solve that issue. Please like, share and subscribe to my YouTube channel. तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thanks and God bless you all.